Hello friends, welcome to minestoriesforyou. आज हम बात करने वाले हैं Tech Mahindra की। पर Tech Mahindra के पहले मैं आपसे बात करना चाहती हूँ naukri.com के बारे में। देखिए, जितनी भी लेटेस्ट जॉब अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं, चाहे वो गवर्नमेंट हो, चाहे वो प्राइवेट जॉब हो, चाहे वो स्टूडेंट्स के लिए हो, या आपको कोई कोर्स करना हो, या आपको किसी, अगर आपको कोई सा कोर्स भी करना है तो आप, या सॉफ्टवेयर कंपनी आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो उन सब के लिए आपको naukri.com पे प्रोफाइल बनाना ही पड़ेगा। और मैं हमें अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको, अगर आप प्रोफेशनल कोर्स करना चाहते हो सबसे बेस्ट कंपनी के लिए जिससे आप आगे सेलेक्ट हो, उसे भी मेंशन करूँगी। बट naukri.com पे आप प्रोफाइल बना लीजिए। naukri.com कभी फ्रॉड नहीं होती। लोगों को लगता है कि उसमें तो बहुत सारी जॉब्स आती हैं जो कि बहुत सारी इतने ऑप्शन में से कैसे चुनेंगे, तो डेफिनेटली आप उसमें से सर्च कर सकते हो। और बाकी मैं आपको जो आएंगी वो बताती ही जाऊँगी। मैंने थोड़े दिनों पहले इंडिया मार्ट का वीडियो डाला था, वॉइस प्रोसेस का भी, सेल्स नॉन सेल्स एसोसिएट के, उसमें काफ़ी लोग सेलेक्ट हुए। और Tech Mahindra का भी एक वीडियो डाला था, उसमें भी कहा था कि बहुत सी इस तरह की और जॉब आए तो आप बताइए। तो वॉक इन इंटरव्यूज़ हो रहे हैं Tech Mahindra Noida पे, जहाँ पर work from home ही है। अब क्या है, यहाँ पे टाइम एंड वेन्यू है, ये इधर देख सकते हैं आप नोएडा का, यहाँ का टाइमिंग एंड वेन्यू है ट्वेंटी सेकेंड फेब से लेकर ट्वेंटी सिक्स फेब तक होंगे and everything, but shift timings चलेंगी, ठीक है। आपको यहाँ पे सिक्स डेज वर्क करना होगा, रोटेशनल शिफ्ट होगी। आप ये time and venue contact add कर लीजिए, जो भी आपको डाउट होगी आप ये रजल गर्ग है, इनसे कॉल करके सारी डिटेल्स ले लेना, बट उसके पहले आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और एक बार चेक कर लीजिएगा। अब देखिए, जॉब सिक्स डेज वर्किंग है, रोटेशनल शिफ्ट पे है, undergraduate, graduate, post graduate, fresher, experience सब अप्लाई कर सकते हैं यहाँ, ठीक है। कोई टेंशन नहीं है, अगर आप 12th pass out भी हैं आप अप्लाई कर सकते हैं। ज़ीरो टू फाइव ईयर्स मतलब एक्सपीरियंस भी है उसके अंदर, ज़ीरो से लेके फाइव में सब आ जाते हैं। हंड्रेड वैकेंसीज हैं, one lakh seventy five thousand से लेके two lakh twenty five thousand per month अच्छा खासा मिलेगा आपको, मतलब ट्वेंटी थ्री थाउजेंड तक तो आप इजीली बना लोगे। कस्टमर सर्विस है, कॉलिंग भी है, कस्टमर केयर भी है, नॉन वॉइस भी है और चैट प्रोसेस भी है, ठीक है। अभी जैसे लिखा है कि वॉक इन इंटरव्यू है यहाँ पे, बट वर्क फ्रॉम ऑफिस और चैट प्रोसेस होगी, मतलब ठीक है, मगर है work from home he. So what you can do, आप आपको क्या करना है, आप इसको अगर अप्लाई करना है तो आप क्या कर सकते हो, एक great chance to start up your career in leading MNC Tech Mahindra. जैसे कि आपको बता दूं, अगर आप उसमें सीपीओ, केपीओ इनमें भी ज्वाइन करोगे तो इनिशियली बहुत अच्छा आपको पैकेज भले से थोड़ा सा कम होगा, लेकिन आगे आपको बढ़ने का चांस बहुत बढ़ जाएगा। आप फिर हायर ग्रेड की कंपनीज का आपको एक्सपीरियंस लग जाएगा तो आपको आगे और अच्छी जॉब्स मिलेंगी। अब ग्रीटिंग फ्रॉम Tech Mahindra का है, इसमें ये साफ लिखा है कि नॉन वॉइस है, एग्जीक्यूटिव, सीनियर एग्जीक्यूटिव है, इसकी सैलरी अलग है, आंसरिंग प्रीमियम कस्टमर की क्वेरी और कॉल चैनल्स पे, एंड एक ट्रस्ट कस्टमर के साथ बिल्ड करना पड़ेगा, मतलब उन्हीं की सर्विस के लिए है, हाईली कोलेबरेटिव।
कैंडिडेट के पास क्या रिक्वायरमेंट है जिसके लिए आपको पहले आपको पता होना चाहिए। आप सिर्फ इस नंबर, ये जो कॉल दे रखा है ना व्हाट्सएप नंबर पे Tech Mahindra का, इनसे कांटेक्ट कर लीजिएगा, they will definitely help you. तो आपको सिर्फ इंग्लिश या हिंदी अच्छी आनी चाहिए और फिर आपकी कोई भी पोस्ट है सब चलेगा, फ्रेशर हो कैसे भी हो आप सब चलेगा, ये बिल्कुल न्यू चांस देंगे। तो अगर आपको लगता है कि हाँ आप आईटी अच्छी कंपनी से जुड़ के, हालांकि आप प्रोग्रामिंग सॉफ्टवेयर में नहीं जा सकते, तो अगर आपको ऐसा लगता है कि कहीं स्टार्ट करना है आपको अच्छी कंपनी जो कि आपको परमानेंट रखे और जिसके एक्सपीरियंस आपको काम आए, तो आप इस पर ट्राई कर सकते हैं। साथ ही साथ इसमें देखिए आप Tech Mahindra तो आपको पता ही है बहुत अच्छी कंपनी है, इसके बहुत सारे बेनिफिट्स हैं, सैलरी भी आप कंपेयर करके देख सकते हैं, ठीक है। तो work from home Tech Mahindra का नोएडा का है ये वॉइस प्रोसेस। अभी आपको क्या कहते हैं, आप उस नंबर पे कांटेक्ट कर लेंगे, जब अप्लाई करेंगे तो हो सकता है आपको टेलीफोनिक इंटरव्यू के थ्रू ही आपसे हो, बट जो लोग लोकल में है वो लोग वहाँ जाकर इंटरव्यू दे सकते हैं डायरेक्ट। और इस तरह की बहुत अपॉर्चुनिटी आती है, तो नौकरी डॉट कॉम पे आप, आप ज़रूर आईडी बनाओ ताकि आप सिलेक्ट होने के आपके चांसेस बहुत ज़्यादा हो सकें। और नौकरी डॉट कॉम में आपको हर तरह की वैकेंसी मिल जाएगी। अब आप इसके लिए आपको अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आपको I am interested पे क्लिक करना है और यहाँ पे अपनी ईमेल आईडी लिखकर सबमिट करना है। सबमिट करेंगे तो आपके सामने आ जाएगा track job applies on the Naukri app and get real time update. So यहाँ पर आपको अपडेट आ जाएगी, तो आप इसको ऐप को डाउनलोड कर लीजिएगा और इस ऐप ऐप को इंस्टॉल कर लो, ठीक है। इस ऐप को हमेशा इंस्टॉल करके रखो क्योंकि नौकरी डॉट कॉम काफ़ी काफ़ी पुरानी और काफ़ी भरोसेमंद साइट है जहाँ पे आपको हर तरह के जॉब अपॉर्चुनिटीज़ मिलते हैं। प्लस जो बड़ी बड़ी कंपनीज़ हैं, जो बड़ी सॉफ्टवेयर के नाम में लीडिंग कंपनीज़ हैं या जो बड़ी कंपनीज़ हैं, उनकी तो डेफिनेटली यहाँ आपको मिल ही जाता है work from home opportunity. यहाँ पे आप अपना ईमेल एड्रेस पासवर्ड डाल के साइन अप कर लीजिएगा और उसके बाद आप स्टार्ट कर सकते हो अप्लाई करना, ठीक है। और आप इसके बाद अपना पूरा रजिस्टर करना है नया, तो full name, email address, password से करिए और अपनी प्रोफाइल, रेज्यूमे सब कुछ अपलोड करके कंप्लीट कर लीजिए और फिर इसके थ्रू आप अप्लाई कर सकते हैं बहुत साइट्स में और आपको बहुत अपॉर्चुनिटी इस तरह की और मिलेंगी। और देख लीजिए इसमें इसी के साथ साथ बहुत सारी associated and Tron associate work from home की अभी भी इसमें अपॉर्चुनिटी दिखाए रखे हैं, जिसमें आपको सिर्फ ट्रोन एसोसिएट का मैंने जैसे बताया था कि जो पैकेजिंग होती है, इनके जो पूरा पैकेज होती है बिजनेस का, तो वहाँ पे कैमरे लगे रहते हैं, तो आपको क्या ह्यूमन को मॉनिटर करके देखना होता है उन कैमरे की रिकॉर्डिंग, ये सब ठीक काम हो रहा है कि नहीं। और इसका पैकेज थोड़ा ज़्यादा अच्छा है, टू लाख फिफ्टी थाउजेंड से टू लाख सेवेंटी फाइव तक है। और ये टोटल work from home है, नॉन टेक्निकल, तो इसमें आपका कॉन्सेंट्रेशन, आपका व्यू बहुत अच्छा होना चाहिए। ट्रोन एसोसिएट है, work from home है और दिल्ली, नोएडा, गुड़गांव में भी आप काम कर सकते हैं, तो इस पर भी आप ज़रूर अप्लाई करिएगा। तो इसीलिए मैं कहती हूँ कि नौकरी डॉट कॉम पे आपको work from home के काफ़ी ऐसे ऑप्शन मिलेंगे जो tenth pass, twelfth pass, fresher, graduate, girls, boys सब लोग कर सकते हैं। तो आप ज़रूर अप्लाई करो और ज़रूर ट्राई करो और सिलेक्ट हो जाएंगे। तो आप ज़रूर मुझे मेंशन भी करिएगा और मुझे बताइएगा भी इंस्टाग्राम पे कि आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा। Thank you so much.